कबश श्रीफपूरी के एक ओत्वाली से है जहां पोलिस को हाली में एक बड़ी सफलता मिली है पोलिस ने एक बाइक चोर ग्रोह को पकड़ा है बाइक चोर ग्रोह ने 31 बाइक चोरी करना स्विखार किया है स्पी राजे सिंग्चंदे ने पताए कि कुछ दूनों से अस्पताल चोराहे से बाइक चोरी हो रही थी मामले को गंबीरता से लेते हुए पुलिस ने पड़ताल शुरू की जहां पता चला कि दीपक रजक अपने साथियों के साथ मिलकर बाइक चोरी की घटना को अंजाम द पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर कीज दर्ज कर लिया है पुलिस ने आरोपियों के पास से 18-20 लाख रुपे तक की बाइक बरामत की है तो यह जो जो अज शुचना मिलनी मिली थी क्या था पिछले कई दिनों से मोटर सेक्ट चोड़ी की बार्दास्ते हुए शेह में उनके लिए स्पिशली इनको वर्क करने के लिए का था तो एक सूचना विपराफ दूती कि बीपक रजक करके विपी यह चूरी कर रहा है ल पकड़ा गया उससे पूस्ताज की गई तो उसने बताया कि पिछले देड़ साल में 35-40 गाडियां नों चूरी के हैं काफी सारी गाडियां जो है डिस्टिक हॉस्पिटल के बाहर वाली करिए को वहां पर लोग अपना अंदर चले जाते हैं फिर वह खाली पड़ा रहता है लोह को लाखता आना जाना रहता है तो शंकर नहीन होते है तो उससे 25 गारियां कम बताइक लिए उसके पूछा गया तो इनके सास दीपक के सास्त में का नीरज है और इसके साथ में परिजेश है जी दिए गाडियां नोग और फिर गाडियों को ने से वहां पे वह मशीनों से उसको कटवा देते थे उसको हजार से दोजार रुपे के बीच में परसा गाडी के साथ से मिल जाता था यह अच्छी गैंक पकड़ाई यह से पांचों को हमने अर्रेस्ट किया है कबाडी को भी जो करवाता था अपिल खटिक को भी तो इसमें मदद क करते थे तरण वहां कि पर अगारी के वहां भी जो में दो एक हैर्लें के नहीं रहिए हैं गार्डेल और दोजां के पामोर्व कर मेदा दोगल पासे प्लाडी का पर इक क्रवाड जैंटे हैं पेटो हमने आसपास को और कबाड़ी होंगे को डाउन में दिखवा हैं अभी एक दम यह सामने निया लेकि इसको बिश्चना में ले रहे हैं कि हो सकता है इस तरह कर भी कुछ करते हैं कि अभी पता करें इसको गरीफाय करें